हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबकी मेरी चैनल पर, जिसका नाम है recipesaasbahuki। तो आज हम बनाने जा रहे हैं पोहा का लिटी। पोहा को हम चूरा भी बोलते हैं, जिसका लिटी बहुत स्वादिष्ट, बहुत यम्मी लगता है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, share और subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट हम बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो देखिए, हमने पोहा दो कटोरी के लगभग लिया है, अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। उसके लिए हमने देखिए मसाला बनाने के लिए आलू अच्छी तरह से उबाल करके मैश कर लिया है। और देखिए हमने छोटा साइज़ का दो प्याज लिया है, जिसे बारीक कट कर लिया है। तीन हरी मिर्च जिसको बारीक कट कर लिया है। आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक लिया है, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का बारीक कट कर लिया है। और तड़के के लिए हमने थोड़ा सा जीरा लिया है, एक चम्मच अजवाइन लिया है और एक चम्मच आमचूर पाउडर लिया है। तो देखिए हम सबसे पहले पोहा में पानी डाल देते हैं, इसको अच्छी तरह से भिगो करके एक से दो मिनट तक ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो देखिए पोहा अच्छी तरह से फूल चुका है। अब हम इसको पानी में से अच्छी तरह से छान करके एक प्लेट में निकाल लेते हैं। पोहा बहुत पानी सोखता है, इसीलिए एक से दो मिनट तक छोड़ देते हैं। तो देखिए पोहा अच्छी तरह से फूल चुका है। अब इसे हम दो से तीन मिनट तक रख लेते हैं ताकि जो अच्छे से फूल जाए। तब तक हम आलू को फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए गैस ऑन करके हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने के बाद उसमें एक से दो चम्मच तेल डाल करके तड़के के लिए हमने जीरा रखा था वो डाल देते हैं। कटा हुआ अदरक वो डाल देते हैं। बारीक कटा हुआ हरी मिर्च डाल देते हैं और प्याज इसको भी हम डाल करके गोल्डन ब्राउ गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरह से भून लेते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम पर ही। तो देखिए प्याज अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब उसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर वो भी डाल देते हैं और उसे दो से तीन मिनट तक भून लेते हैं ताकि अच्छे से मसाला जो फ्राई हो जाए और अजवाइन रखे थे वो डाल देते हैं। तो देखिए मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब जो हम उबाल करके आलू रखे थे मैश करके वो डाल देते हैं और इसे भी अच्छी तरह से हम भून लेते हैं चार से पाँच मिनट तक। तो अब हम इसमें जो आमचूर पाउडर रखे थे वो डाल देते हैं और फिर अच्छी तरह से भून लेते हैं। आमचूर पाउडर डालने से बहुत चटपटा बनता है। आलू जो हम फ्राई करते हैं बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो देखिए आलू फ्राई हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और पाँच मिनट के लिए रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक हम अपना पोहा का डो तैयार कर लेते हैं। तो देखिए पोहा हमारा बिल्कुल अच्छे तरीके से फूल चुका है। अब हम इसको एक बड़े थाली में निकाल करके आटा जैसे गूंथते हैं, मसल मसल के ऐसे डो तैयार कर लेते हैं। अगर आपको ये लगे कि सूखा जैसा लग रहा है तो आप इसके ऊपर से हल्का हल्का पानी ऐसे डाल दीजिए और फिर इसको अच्छी तरह से डो तैयार कर लीजिए। बहुत इजीली बन जाता है और बहुत स्वादिष्ट बनता है और घर के सामानों से ही बनकर तैयार हो जाता है लिट्टी। तो देखिए हमने बिल्कुल परफेक्ट तरीके से पोहा का डो है जो तैयार कर लिया है। इसको ज़्यादा हार्ड नहीं गूँथना है, सॉफ्ट ही रखना है ताकि जो हम मसाला बनाए हैं, आलू फ्राई किए हैं, अच्छे से इसमें भर पाएँ। तो देखिए हम डो से थोड़ा सा ऐसे कट करके लोइया बना लिए हैं और फिर उसको, उसके बीच में थोड़ा थोड़ा देखिए इस प्रकार से होल करते हुए बीच में ऐसे कर देंगे और फिर इसमें हम एक से दो चम्मच मसाला जो बनाए हैं वो भर देंगे। देखिए इस प्रकार से सभी तरफ से ऐसे बंद कर देंगे अच्छी तरह से। देखिए हल्के हल्के हाथों से ताकि फटे ना और लिट्टी जो है बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो जाए। तो देखिए हमने बिल्कुल परफेक्ट लिट्टी बना के तैयार कर दिया है। देखिए इस प्रकार से। तो चलिए अब हम दूसरा डिजाइन भी बताते हैं आपको बनना। उसी प्रकार से लोइया कट करके फिर ऐसे बीच में होल करके मसाला भर देंगे और देखिए दोनों तरफ से दोनों उंगलियों से ऐसे दबा देंगे। देखिए बिल्कुल कटलेट जैसा हम शेप दे दिए हैं। तो चलिए अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए गैस ऑन करके हमने पहले ही तेल रख डाल दिया था कढ़ाई में। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो देखिए हमने इतना सारा लिट्टी जो है बना के तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं और गैस का फ्लेम हाई पर ही इसको फ्राई करना है। अब एक एक करके हम लिट्टी को तेल में डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। गैस का फ्लेम हाई पे फ्राई करना चाहिए ताकि जो अंदर से सॉफ्ट और बाहर से बिल्कुल कुरकुरा बने। अब एक एक करके हम पलट लेते हैं। ये बहुत इजीली बन के तैयार हो जाता है, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो एक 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 दो दो मिनट के बाद पलट पलट के ऐसे ही हम पका लेंगे। तो देखिए हमारा लिट्टी बन के तैयार हो चुका है, बिल्कुल परफेक्ट बना है और बहुत ही देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए अभी से ही मुंह में पानी आने लगा, कितना अच्छा कलर आया है, यकीन मानिए बहुत स्वादिष्ट लगता है लिट्टी। तो चलिए अब सर्व करने के लिए हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए कितना कुरकुरा आवाज़ आ रहा है। देखिए बिल्कुल बाहर से कुरकुरा बना है, देखिए अंदर से कितना सॉफ्ट बना है, तोड़ने पर भी आवाज़ आ रहा है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद आएगा आप सबको। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नए नए रेसिपी का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Bye bye.